हाय SAGITTARIUS♐धनुराशि, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पे। आज हम आपकी पंद्रह दिन की रीडिंग करने वाले हैं। देखेंगे जो आने वाले नेक्स्ट फिफ्टीन डेज हैं, पंद्रह दिन हैं, वो आप सभी के लिए क्या लेकर के आ रहे हैं। ठीक है, ये रीडिंग जो है ये टाइमलेस रीडिंग है फ्रेंड्स। जब भी आप इस रीडिंग को देखोगे उसके आने आगे आने वाले जो नेक्स्ट फिफ्टीन डेज होंगे उन पर ये रीडिंग जो है वो अप्लाई होगी। ठीक है, और ये इससे पहले कि आपकी रीडिंग को मैं स्टार्ट करूं, मैं इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहती हूँ ये कि चौदह फरवरी से फोर्टीन फरवरी से जो है tarot course, tarot learning course जो है वो स्टार्ट हो रहा है। और ये लाइव क्लासेस रहेंगी, लाइव कोर्स रहने वाला है। ये वीक में टू डेज़ जो है क्लासेस होंगी और वन मंथ का कोर्स, वन मंथ एक से डेढ़ महीने का कोर्स ये रहने वाला है। और इसमें सिर्फ और सिर्फ आप टैरो ही नहीं सीखेंगे, इसके अलावा और भी बहुत चीज़ें हैं जो आप सीखने वाले हो, जैसे कि tarot magic, sorry candle magic, tarot spells, और भी बहुत चीज़ें इसमें इंक्लूड होने वाली हैं। तो ये जो भी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए, अगर आप इंटरेस्टेड हैं, आपकी इंट्यूशन जो है इस तरफ खींचती है आपको, आप टैरो सीखना चाहते हैं तो उसकी इन्फॉर्मेशन आप व्हाट्सएप पर ले सकते हैं। व्हाट्सएप आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, आपको इन्फॉर्मेशन दी जाएगी। ठीक है, तो ये ये थी थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती थी। तो अब स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग माय डियर SAGITTARIUS। तो रीडिंग स्टार्ट करें, जो मैं ऑलवेज बोलती हूँ कि प्लीज़ थोड़ी सी ब्रीदिंग एक्सरसाइज कीजिए माय डियर, और जिन भी डिवाइन शक्ति में आप विश्वास रखते हैं, कनेक्टेड हैं, उनसे प्रार्थना कीजिए कि वो आपको इस वीडियो के माध्यम से गाइड करें। और रिसीविंग मोड में रहिए, पॉजिटिव रहिए, ओपन रहिए, अपनी इंट्यूशन से कनेक्टेड रहिए। ओके, यहाँ पर जो भी मैसेजेस आपको मिल रहे हैं वो आपके किसी भी एरिया से कनेक्ट हो सकते हैं, तो जो मैसेज आपको जिस एरिया में रिसीव हो रहा हो उसे वहाँ लेने की कोशिश कीजिए। ओके, <coughs> तो चलिए स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। जय माँ काली, जय गुरु जी, जय राधा रानी जी की। प्लीज़ बताएं जितने भी आपके बच्चे SAGITTARIUS♐धनुराशि वाले इस वीडियो को देख रहे हैं, नेक्स्ट फिफ्टीन डेज क्या आ रहा है उनके लिए, नेक्स्ट पंद्रह दिन। थैंक यू भोले बाबा।
A win-win outcome is forecast. Okay. The energy is gaining momentum. Surrender to the divine. Okay. Okay. Hmm. Okay, my dear SAGITTARIUS, next 15 days जो हैं आपके, अगर आप अपनी लाइफ की किसी सिचुएशन को लेकर के या आपके माइंड में कोई क्वेश्चन चल रहा है या लाइफ की किसी भी सिचुएशन को लेकर के अगर आप टेंशन में हो कि आपका वो काम बन जाएगा या नहीं बन जाएगा या चीज़ें ठीक होंगी या नहीं होंगी, तो यहाँ पर डिवाइन आपको बोल रहे हैं फॉर श्योर यहाँ पर चीज़ें ठीक हो जाएंगी। बस आप अपने अंदर बैलेंस बना करके रखिए और इस वक्त को जो है डिवाइन पर सरेंडर कर दीजिए। इस वक्त में थोड़ा सा जो है, अ, जिसे कहते हैं जो भी चीज़ें आपके सराउंडिंग में हो रही हैं ना, उनको लेकर के थोड़ा सा एडजस्ट कर लो SAGITTARIUS, ओके। और, अ, ख़ासकर मुझे कुछ ऐसा लग रहा है कि शायद कुछ लोग किसी चीज़ की बहुत लंबे समय से वेट कर रहे हो, ठीक है, अ, या फिर उस तरह से आप आगे नहीं बढ़ पा रहे हो, मतलब कुछ है कहीं आप स्टक हो, या फिर, अ, जैसे कहते हैं ना, अ, कि किसी चीज़ से बाहर आना चाहते हो या किसी चीज़ का आउटकम आपको चाहिए बेसिकली, तो आपको यहाँ पर डिवाइन बस यही बोल रहे हैं कि आप बैलेंस रहो, ठीक है, पेशेंस रखो और पॉजिटिव रहो और सरेंडर कर दो डिवाइन पर, ठीक है, क्योंकि अभी जो आने वाला समय है ना आगे, वो आपको उसके पॉजिटिव आउटकम देखने को मिलेगा, ठीक है। अगर आप सही थे, स-, आप सही हैं और आपने अपनी तरफ से बहुत मेहनत करी है, किसी चीज़ में बहुत एफर्ट्स डाले हैं, तो डोंट वरी, चीज़ें आगे बढ़ रही हैं। The energy is gaining momentum, वो सक्सेस आपको मिलेगी, वो विक्ट्री आपको मिलेगी। हो सकता है कि आपने कोई एग्ज़ाम्स दिए हो या फिर कहीं जॉब के लिए आप इंटरव्यू दे करके आए हो और, अम, आपने अच्छा इंटरव्यू दिया हुआ है, अपने, आपने अच्छा एग्ज़ाम दिया है, लेकिन फिर भी डाउट्स आ रहे हैं, चिंता हो रही है कि कैसा रहेगा आउटकम, तो यहाँ पर उसमें आपको सफलता मिलेगी, आपको यहाँ पर बोला जा रहा है। बस आप अपने अंदर बैलेंस बनाकर रखो, पॉजिटिव रहो और इस वक्त में जो है आपको अपने अंदर के पेशेंस को नहीं खोना, अपने अंदर की पॉजिटिविटी को नहीं खोना और डिवाइन पर सरेंडर कर देना अभी, ठीक है। जो चीज़ें चल रही हैं आपके आसपास, जो भी सर्कमस्टांसेस आपके आसपास चल रहे हैं, सरेंडर कर दो, ओके, सरेंडर कर दो, दैट्स इट। हम्म, इस वक्त आपकी इंट्यूशन आपको हम्म आपकी इंट्यूशन आपको एक्यूरेटली बता रही है, लेकिन आपका माइंड स्पेस जो है ना वो बहुत ज़्यादा चल रहा है, ठीक है। आपकी इंट्यूशन आपको बता रही है कि चीज़ें ठीक हो जाएंगी, ओके। वो एक उम्मीद है आपको, या फिर वो एक आ, अंदर से आपको जो है कनेक्शन आपको मिल रहा है, आपको पता चल रहा है डिवाइन के थ्रू कि यस चीज़ें ठीक हो जाएंगी, बैलेंस आउट हो जाएंगी चीज़ें, मुझे सक्सेस मिलेगी, विक्ट्री मिलेगी, ग्रो होंगी चीज़ें। बट आपका दिमाग जो है ना आपको आ, हो सकता है भटका रहा है, ठीक है। तो अपनी इंट्यूशन को फॉलो कीजिए, अपनी इंट्यूशन पर ट्रस्ट कीजिए, आपको यहाँ पर बोला जा रहा है। हम्म अपनी इंट्यूशन पर ट्रस्ट कीजिए। किसी के रिलेशनशिप में कुछ प्रॉब्लम्स आ रही हैं, मुझे ऐसी एनर्जीज भी मिल रही है, डोंट वरी, हीलिंग हो रही है आपके रिलेशनशिप की। नेक्स्ट फिफ्टीन डेज ठीक हो जाएगा सब कुछ। नेक्स्ट फिफ्टीन डेज मुझे सरेंडर की एनर्जीज मिल रही है आप लोगों के लिए कि सरेंडर कर दो, फिर देखो चीज़ें मैजिकली इंप्रूव होंगी आपकी लाइफ में, ओके। मुझे यहाँ पर कुछ बिगड़ा हुआ नज़र नहीं आ रहा है, मुझे चीज़ें बेहतर होती हुई यहाँ पर नज़र आ रही हैं, इम्प्रूव होती हुई मुझे यहाँ पर नज़र आ रही हैं, ओके। हम्म अगर यहाँ पर किसी की लाइफ में थर्ड पार्टी सिचुएशन थी तो डोंट वरी, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है SAGITTARIUS, वो थर्ड पार्टी रिमूव हो जाएगी, ओके। अभी के लिए थोड़ा सा संयम रखिए, आपको यहाँ पर यही बोला जा रहा है, थोड़ा सा संयम रखो SAGITTARIUS, डिवाइन पर ट्रस्ट रखो, वो एनर्जीज रिलीज हो, हो, हो रही है, ओके, उस पर काम किया जा रहा है। Thank you Bhole Baba, thank you Guruji, thank you Maa Kali, thank you Radha Rani. Please बताएं SAGITTARIUS♐धनुराशि नेक्स्ट फिफ्टीन डेज किस एनर्जीज में रहने वाले हैं, धनुराशि किस एनर्जीज में रहने वाले हैं, जितने भी आपके बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं। SAGITTARIUS♐धनुराशि next fifteen days, the chariot, oh my god, <laughs> victory, victory. देखो आप जितना अपनी इंट्यूशन को फॉलो करने वाले हो ना इस वक्त में, आपकी इंट्यूशन आपको बिल्कुल सही रास्ता दिखा रही है, सही मैसेज दे रही है। सबसे बड़ी बात, बिल्कुल सही मैसेज आपको दे रही है आपकी इंट्यूशन। लेकिन यहाँ पर बैलेंस की एनर्जीज है, अगेन यहाँ पर भी मैंने आपको बैलेंस की बात करी है, यहाँ पर भी बैलेंस है, तो प्लीज़ आपको अपने अंदर बैलेंस लाने की ज़रूरत है, ओके। हम्म जो भी आप कर रहे हो अगेन ये सक्सेस की एनर्जीज है, ओके। वो सक्सेस आपको ज़रूर मिलेगी डेफिनेटली, क्योंकि यहाँ पर ना आ, ये क्लाउड्स हैं जो कि बता रहे हैं कि अभी स्थिति आपको क्लियर नहीं हो रही, अभी डाउट्स हैं, अभी डाउट्स हैं, लेकिन वो आपको यहाँ पर सफलता देखने को मिलेगी हंड्रेड परसेंट। यहाँ पर डिवाइन आपको बोल रहे हैं, ठीक है। तो उस पर डाउट मत कीजिए, आपकी इंट्यूशन आपको बता रही है, बस अपने अंदर बैलेंस रखो और आगे बढ़ते जाओ, वो सक्सेस आपकी तरफ आ रही है।
Thank you Bhole Baba. Mind space कैसा रहेगा? ओह, इतने सारे कार्ड्स नहीं लेंगे हम। माइंड स्पेस कैसा रहने वाला है SAGITTARIUS का? <laughs> माइंड स्पेस आपका जगल कर रहे हो आप, कंफ्यूज भी हो रहे हो, मतलब समझा भी रहे हो, बैलेंस करने की कोशिश कर रहे हो, लेकिन हो रहा है बैलेंस लेकिन उतना नहीं हो पा रहा है। दिमाग में बहुत कुछ चल रहा है, इमोशंस बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट हो रहे हैं। मतलब जिसे कहते हैं कि पता है सब ठीक हो जाएगा, इंट्यूशन बता रही है, पर वो एक प्रैक्टिकल वो होता है ना कि माइंड सेट जो बता रहा है कि पता नहीं क्या होगा, जब तक हो नहीं जाता तब तक तसल्ली नहीं है। ये वो एनर्जीज मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है कि डाउट्स, डाउट्स आ रहे हैं, डाउट्स आ रहे हैं, इसी एनर्जीज को लेकर के दिमाग में फिर भी डाउट्स आ रहे हैं। ऐसे ही माइंडसेट में आप लोग रहने वाले हो। लेकिन हाँ, आप जो है एनर्जेटिकली जो है बहुत ही पावर के साथ, पॉजिटिविटी के साथ आप आगे बढ़ रहे हो, लेकिन आपको ये बोला जा रहा है कि बैलेंस करके चलिए अपनी लाइफ में। आप फेस कर रहे हो जो भी दिक्कतें आ रही हैं आपको इस सिचुएशन में, ये कोई भी सिचुएशन हो सकती है आपकी लाइफ की, आप उसको बहुत ही पावर के साथ डील भी कर रहे हो, लेकिन फिर भी डाउट्स आ रहे हैं दिमाग में, ठीक है। लेकिन सक्सेस आपके लिए है यहाँ पर। लव रिलेशनशिप्स कैसे रहेंगे, लव लाइफ और रिलेशनशिप्स कैसे रहेंगे भोले बाबा SAGITTARIUS के लिए? लव लाइफ और रिलेशनशिप्स नेक्स्ट 15 डेज कैसे रहेंगे SAGITTARIUS♐धनुराशि वालों के लिए? रिलेशनशिप्स कैसे रहेंगे आपके लिए? कार्ड्स ठीक से क्यों नहीं आ रहे हैं? लव लाइफ और रिलेशनशिप्स कैसे रहेंगे नेक्स्ट 15 डेज के लिए? <laughs> टेन ऑफ वॉन्ड्स पहला कार्ड ही लूँगी मैं। हम्म, करियर, <laughs> करियर, हेल्थ, फूल, स्पिरिचुअलिटी, टेम्परेंस। हम्म, ब्लॉकेज क्या रहेगी, या फिर ब्लॉकेज कह लें या फिर चैलेंज क्या रहेगा बेसिकली ये नेक्स्ट 15 डेज चैलेंज क्या रहेगा SAGITTARIUS वालों के लिए? चैलेंज क्या रहेगा? Page of wands. Okay my dear, overall क्या गाइडेंस है, आप क्या देना चाहते हैं 15 दिनों के लिए गाइडेंस अपने बच्चों को? क्वीन ऑफ पेंटिकल, एग्जैक्टली जो मैं आपको बता रही हूँ ना, पेशेंस, धैर्य को बना के रखो। कर्मा का कार्ड है bottom of the deck, oh my god. <laughs> बट ये बहुत ही पॉजिटिव है। <laughs> बहुत पॉजिटिव है। हम्म? ये कार्ड मुझे ये बोल रहा है कि अभी जो भी चीज़ें, जो भी आपको अभी चीज़ें दिखाई नहीं दे रही है ना, डोंट वरी, अब चीज़ें थी आप आपकी लाइफ में बेसिकली चीज़ें ठीक हो रही हैं, ओके? और आपको बस ट्रस्ट रखना है डिवाइन पर। इस समय डेफिनेटली आप किसी एक सिचुएशन में या किसी भी सिचुएशन में आप बुरी तरीके से फंसे हुए हो, ओके? ये सिचुएशन अभी की भी हो सकती है, ये कुछ सिचुएशन ऐसी हो सकती है आप बहुत लंबे टाइम से किसी सिचुएशन में से आ, किसी सिचुएशन में स्टक्ड हो और आपने डिवाइन से बड़ी प्रार्थनाएँ करी हैं, बड़ी प्रेयर्स करी हैं, आपने बड़े एफर्ट्स डाले हैं कि आप यहाँ से निकल लो, आपको यहाँ से निकाला जाए, ठीक है? बट आप अभी भी जिसे कहते हैं उस सिचुएशन में स्टक्ड हो और अभी भी आप उस सिचुएशन में फाइट कर रहे हो, ठीक है? लेकिन ये नेक्स्ट फिफ्टीन डेज आपको यहाँ पर बताया जा रहा है, ट्रस्ट रखो डिवाइन पर, चीज़ें बहुत ही बेहतरीन तरीके से अनफोल्ड होने वाली हैं और आपको उस सिचुएशन से बाहर निकाला जा रहा है। लिटरली ये जजमेंट का कार्ड भी है, ठीक है? तो वो एक अनाउंसमेंट या फिर मैं कहूँ वो एक वक्त यहाँ पर आ गया है, ओके? तो आपको बस ऑनेस्ट रहना है, पॉजिटिव रहना है, बैलेंस रहना है और आगे बढ़ते जाना है। बाकी जो चीज़ें आपके हाथ की हैं उन्हें कीजिए, जो आपके हाथ की चीज़ें नहीं हैं जिन पर आप कुछ नहीं कर सकते, सिर्फ डिवाइन कर सकते हैं, वो डिवाइन के हवाले कर दो, ठीक है? क्योंकि चीज़ें इम्प्रूव होंगी उनके हाथ में देने से, ओके? अपने दिमाग को इतना मत चलाओ, ओके? अपने दिमाग को इतना मत चलाओ, अपने माइंड को थोड़ा सा शांत करो, बैलेंस करो। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि आपका दिमाग जो है वो आपके दिल को भी बहुत घबराहट में लेकर के जा रहा है, ओके, सिचुएशन में। और यहाँ पर रिश्ते की अगर बात की जाए तो टेन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी से, यस, रिश्ते में कुछ है यहाँ पर। देखिए आप लोग तो नेक्स्ट फिफ्टीन डेज अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ यहाँ पर पूरी निभा रहे हो, मुझे यहाँ पर कोई डाउट नहीं नज़र आ रहा। आपकी तरफ के, अपनी तरफ के जो भी फ़र्ज़ होते हैं, जो भी आपके कर्तव्य हैं, फ़र्ज़ हैं, उनको आप पूरा करते हुए यहाँ पर दिखाई दे रहे हो, ठीक है। लेकिन यस, इसके साथ ही साथ मुझे ऐसा भी लग रहा है कि कुछ बर्डन है जिसे कैरी कर कर आप लेकर के जा रहे हो, ठीक है। आपकी तरफ से मुझे कोई कमी नज़र नहीं आ रही है कि आप रिश्ते में अपना कम दे रहे हो, बल्कि आप ज़्यादा ही एफर्ट्स डाल रहे हो, जिस वजह से कि वो एक टेन ऑफ वॉन्ड्स जिसे कहते हैं ना कि कोई एक बोझ सा बन गया है आपके ऊपर कि जितने भी एफर्ट्स हैं मैं ही डालूं, जितना भी आ, मतलब कर सकता हूँ या कर सकती हूँ वो मैं ही करूँ, तो वो वाली एनर्जीज आपको यहाँ पर, आपकी यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। लेकिन डिवाइन आपको यही बोल रहे हैं, अगर आप किसी प्रॉब्लम से रिलेशनशिप वाइज, चाहे ये आपका लव रिलेशनशिप है, चाहे ये आपका अदर रिलेशनशिप्स है, ठीक है, ये जो भी आप कर्म कर रहे हो ना, उसके आपको बहुत ही पॉजिटिव रिजल्ट्स यहाँ पर देखने को मिलेंगे। रिश्ते को लेकर के खास करके यहाँ पर सिचुएशन हिली हुई मुझे यहाँ पर नज़र आ रही है। पाथ बहुत डिफ़िकल्ट है, जिस सिचुएशन में आप चल रहे हो, आपके रिलेशनशिप्स में बहुत डिफ़िकल्टीज़ को आप कैरी करते हुए यहाँ पर जा रहे हो। तो आपको यहाँ पर बोला जा रहा है इतना टेंशन मत लो, कोई बात नहीं, क्योंकि चीज़ें यहाँ पर ठीक हो रही हैं, डिवाइन यहाँ पर चीज़ों को ठीक कर रहे हैं। बस आप उन पर भरोसा रखो और इसी तरीके से आगे बढ़ते रहो, अपना हंड्रेड परसेंट देते रहो। मुझे ऐसा भी लग रहा है कि शायद आप अपनी तरफ से बहुत ज़्यादा दे रहे हो, लेकिन सामने वाला पर्सन अपने एफर्ट्स नहीं डाल रहा है, जिस वजह से भी आप एक जिसे कहते हैं मेंटली आप पर बहुत बोझ आया हुआ है, ठीक है। आप बहुत ज़्यादा डाउट्स में हो कि मैं इस सिचुएशन में बहुत ज़्यादा कर रहा हूँ या कर रही हूँ, ठीक है, लेकिन सामने वाले की तरफ से मुझे कोई एफर्ट्स आते हुए नज़र नहीं आ रहे हैं, तो मैं क्यों करूँ। मतलब वो होता है ना कन्फ्यूजन्स, इल्यूजन्स, दिमाग बहुत ज़्यादा चल रहा है। तो डिवाइन आपको यही बोल रहे हैं, ये जो आप कर रहे हो ना, ये बेसिकली इसके आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिल रहे हैं। आप बस अपना कर्मा करते रहिए। ये देखिए कर्मा का ही कार्ड है ना, नीचे देख रहे हैं कर्मा, तो आप अपने गुड कर्मास करते रहिए, ठीक है, बाकी आप डिवाइन पर छोड़ दो। ये वक्त थोड़ा सा एडजस्टमेंट का ही रहेगा, खासकर आपके रिलेशनशिप्स, लव लाइफ को लेकर के, रिश्तों को लेकर के, ठीक है। तो इसमें थोड़ा सा एडजस्ट करके चलिए, पेशेंस होकर के, पेशेंस रखिए अपने अंदर, सब्र रखिए इस वक्त में अपने अंदर, चीज़ें ठीक हो रही हैं, आपको बस ये बोला जा रहा है, ठीक है। क्योंकि मैं आपके रिश्ते में एक नई शुरुआत होती हुई दिखाई दे रही हूँ। एक अगर आपको किसी चीज़ की मदद की ज़रूरत थी या फिर आपको ऐसा लग रहा था कि सब कुछ वहीं स्टक है, कुछ आगे इम्प्रूवमेंट नहीं हो रही है इस रिश्ते में, या फिर कुछ चीज़ें ठीक नहीं हो रही हैं, तो ये 15 डेज़ आपको वो चीज़ें मूवमेंट में आती हुई नज़र आएंगी, ठीक है। और जिसमें कि मैं आपकी एक नई शुरुआत होते हुए यहाँ पर देख रही हूँ, कुछ नया यहाँ पर शुरू होते हुए देख रही हूँ, नए सिरे से नई शुरुआत होते हुए यहाँ पर देख रही हूँ, ठीक है। अब बात करते हैं आपके करियर की। तो करियर में with the knight of cups यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है कि या तो आप, आप किसी न्यू जॉब, न्यू मतलब आपकी तरफ या तो कोई चीज़ आ रही है या आप किसी चीज़ की तरफ जा रहे हो, मतलब आप कुछ अट्रैक्ट कर रहे हो बेसिकली, ठीक है। और आपकी तरफ कोई न्यू अपॉर्चुनिटी, कोई न्यू ऑफर, और वो कोई ऐसा ऑफर नहीं है जो आया और आप उसे नोटिस नहीं कर रहे हो, ये कोई ऐसा ऑफर है जो जिसकी आप शायद बहुत लंबे समय से वेट कर रहे थे, और अगर आप करियर में कुछ स्ट्रगल फेस कर रहे थे तो उसमें से बाहर निकालने में आपको ये ऑफर, ये अपॉर्चुनिटी आपको मदद करने वाली है, ठीक है। अभी ये कोई प्रोजेक्ट हो सकता है, ये कोई न्यू जॉब या फिर कोई न्यू, कहीं, कहीं किसी न्यू जॉब से आपका ऑफर आना हो सकता है, कोई भी चीज़ हो सकती है, ये आपके बिजनेस को लेकर के भी है। मतलब ये अपॉर्चुनिटी जो है आपको उस भारीपन से, उस स्ट्रगल से बाहर निकालने में बहुत मदद करेगी। और जहाँ अगर आपने कहीं इस अपॉर्चुनिटी या इस प्रोजेक्ट को लेकर के आपने बहुत हाथ पैर मारे थे, आपके हाथ नहीं लगी वो चीज़, तो वो भी चीज़ आपके हाथ आने वाली है, क्योंकि यहाँ पर विन विन आउटकम है और आपने अपनी तरफ से बड़ा किया है, आपने बहुत फाइट किया है, यहाँ पर वो एनर्जीज दिखा रहे हैं। आप पूरी शिद्दत के साथ लगे हुए हो, आप अपना हंड्रेड परसेंट यहाँ पर दे रहे हो, जिस वजह से कि आपको उसके रिजल्ट जो है ये पंद्रह दिन में देखने को मिलेंगे, ठीक है। अब बात करते हैं हेल्थ की। ओके, हम्म, हेल्थ को लेकर के आप बहुत केयरलेस यहाँ पर दिखाई दे रहे हो, ठीक है। अभी की एनर्जीज तो बिल्कुल परफेक्ट है, यहाँ फिफ्टीन डेज में मुझे कोई प्रॉब्लम, कोई इशू नज़र नहीं आ रहा आपकी हेल्थ को लेकर के, बहुत अच्छा हेल्थ चल रही है आपकी। बट अगर आपने जिस तरीके से आप केयरलेस हो रहे हो अपनी हेल्थ को लेकर के, आप अपने अकॉर्डिंगली देखिए, क्योंकि ये अगर कार्ड आया है तो डेफिनेटली ये आपको एक वार्निंग दे रहा है, ठीक है, कि अगर आप जो भी काम कर रहे हो आपको पता है कि आपको वो काम नहीं करना है, ठीक है। आपका फूड, आपका हो सकता है कि आपका खाना ठीक नहीं हो, आप बाहर का ज़्यादा खाते हो, अनहेल्दी फूड, अनहेल्दी डाइट आपकी हो, रूटीन आपका ख़राब हो, कुछ भी जो आपकी सेहत पर, आपकी वो मेंटल हेल्थ हो सकती है, फिजिकल हेल्थ हो सकती है, तो उस पर बहुत इफेक्ट डाल रहा है, तो प्लीज़ उसे चेंज कीजिए। क्योंकि यहाँ मुझे ऐसी एनर्जीज मिल रही है कि इंट्यूशन आपकी पहले आपको बताती थी, लेकिन अब उसने भी बताना बंद कर दिया, उसने भी अब अपने हाथ खड़े कर दिए कि भाई आप तो जैसे कि अरे मुझे कुछ नहीं होने वाला, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, अरे इससे कुछ नहीं होता, ऐसी एनर्जीज में आप हो पंद्रह दिन में भी, अरे खा लेते हैं, अरे ऐसे कर लेते हैं, कुछ नहीं होगा, तो वो एक केयरलेस वाली एनर्जीज है आपकी, ठीक है, इग्नोर करने वाली एनर्जीज है हेल्थ को लेकर के, तो प्लीज़ वो मत कीजिएगा, क्योंकि ये कार्ड जब भी आता है ना, ये यही बताता है कि इस वक्त में जो आप केयरलेस हो रहे हो अपनी हेल्थ को लेकर के, आगे जा कर के आपको उसके दुष्परिणाम देखने को मिलेंगे, ठीक है। इससे पहले कि आगे जाके चीज़ें इफेक्ट करें, आप उसको अभी से पकड़ लो, क्योंकि ये मेजर अरकाना है, ये मेजर चीज़ के बारे में यहाँ पर आपको बता रहा है, तो कहने का मतलब वो मेजर लेवल पर चीज़ें आपको इफेक्ट करेंगी, और ये जस्ट एक शुरुआत है, ओके, ये जस्ट एक माइनर सी चीज़ है, अगर अभी आपने उस पर काम नहीं किया तो आगे जा करके उसके आपको दुष्परिणाम देखने को मिलेंगे, ये आपके लिए वार्निंग है, ओके। अब बात करते हैं स्पिरिचुअलिटी की। तो स्पिरिचुअली आपको यहाँ पर टेम्परेंस का कार्ड है, तो ये जो पंद्रह दिन रहेंगे ना, आप बहुत जिसे कहते हैं कि अपने इमोशंस और अपनी प्रैक्टिकल लाइफ, अपनी अपने जिसे कहते हैं मटेरियल लाइफ और अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में बहुत बैलेंस करके आप लोग चलने वाले हो। ये पंद्रह दिन आप लोग बहुत ही ज़्यादा बैलेंस रहोगे। मुझे यहाँ पर आपका हार्ट चक्रा ओपन होता हुआ यहाँ पर नजर आ रहा है। हो सकता है आप लोग अपने हार्ट चक्रा पर काम कर रहे हो, उसको ओपन करने की कोशिश कर रहे हो, आपका हार्ट चक्रा, आपका क्राउन चक्रा यहाँ पर एक्टिवेट हो रहा है, ठीक है। थर्ड आई पर भी उसका इफेक्ट मैं यहाँ पर देख रही हूँ, आपका हार्ट, आपका थर्ड आई और आपका क्राउन चक्रा यहाँ पर एक्टिवेट होता हुआ यहाँ पर दिखाई दे रहा है। आप में से फॉर श्योर यहाँ पर कुछ लोग चक्रास पर या तो काम कर रहे हो या फिर स्पेसिफिकली हार्ट थर्ड आई और क्राउन चक्रा पर आप काम कर रहे हो। और डिवाइन आपको यहाँ पर ये बोल रहे हैं कि प्लीज़ इस वक्त में ना जितना हो सके पानी आपको ज़्यादा पीना है और आप जो है पूरी तरीके से प्रोटेक्टेड भी हैं, ठीक है। अगर आपको किसी तरीके से लग रहा है कि कोई साइकिक अटैक्स वगैरह या फिर कुछ ऐसा, तो डोंट वरी, आप पूरी तरीके से सेफ हैं, प्रोटेक्टेड हैं। यहाँ पर मैं आर्कएंजल माइकल की भी एनर्जीज को जो है पिक कर, पिक कर रही हूँ और उनकी एनर्जीज भी मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही हैं और वो आपको यहाँ पर यही बोल रहे हैं कि आप सेफ हो, प्रोटेक्टेड हो, वो आपको प्रोटेक्ट कर रहे हैं। हो सकता है आप में से कोई यहाँ पर आर्कएंजल माइकल के साथ यहाँ पर काम कर रहे हैं, ओके। और आपकी वाइब्स जो हैं, जो लोग स्पिरिचुअलिटी में, माय डियर, आपकी वाइब्स बहुत एंजेलिक वाइब्स हैं, आप बिल्कुल सही दिशा में आगे बढ़ रहे हो और आपको यहाँ पर बोला जा रहा है इसी तरीके से आगे बढ़ते रहिए, क्योंकि आप आने वाले समय में बहुत ब्लेसिंग्स को अट्रैक्ट कर रहे हो। आप अभी तो ब्लेस्ड हो ही हो, लेकिन आप और ब्लेसिंग्स को अट्रैक्ट कर रहे हो और आपका काम सिर्फ यहाँ पर स्टॉप होने का नहीं है, अभी आपको और आगे जाना है। ये आपके लिए मैसेज है, ठीक है। अभी आपको और आगे जाना है, अभी आपके लिए और बहुत कुछ है यहाँ पर, ओके। नेक्स्ट कार्ड आपके लिए जो यहाँ पर आपके लिए चैलेंज कहें हम, ब्लॉकेज कहें, जो ये नेक्स्ट पंद्रह दिन आपके लिए रहने वाले हैं, पेज ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जीज है। देखिए ये बेसिकली एक पॉजिटिविटी को बताता है, ठीक है, ए पॉजिटिव पर्सन, हैप्पी पर्सन, ठीक है, जिसकी वाइब्रेशंस बहुत हाई रहती हैं। तो डेफिनेटली ये जो चीज़ें आपकी लाइफ में चल रही हैं ना, फ्लक्चुएट जो हो रही है और आपका माइंड स्पेस भी यहाँ पर जो आ रहा है, आपको यहाँ पर बोला जा रहा है ये थोड़ा सा आपके लिए चैलेंजिंग रहेगा सिचुएशन, कि आप इस सिचुएशन में अपने आप को किस तरीके से पॉजिटिव रखते हैं, ठीक है, किस तरीके से बैलेंस रहते हैं और किस तरीके से आप अपनी एनर्जीज़ को, अपनी वाइब्रेशंस को हाई रखते हैं। तो इस पर थोड़ा फोकस करने की आपको ज़रूरत है इस वक्त में। ये सिर्फ जो स्पिरिचुअलिटी में है, मैं उन्हीं की बात नहीं कर रही हूँ, मैं आप सभी की बात कर रही हूँ जितने भी SAGITTARIUS♐धनुराशि वाले यहाँ पर देख रहे हैं। पानी आपको ज़्यादा से ज़्यादा इस वक्त पे पीना है, पानी बहुत पीना है आपको। दूसरी बात, आप मेडिटेशंस कीजिए, ठीक है, और चैंटिंग्स अगर आप करते हैं, मतलब कुछ ना कुछ आपको इस तरह के रिचुअल्स आपको करने ही हैं। उससे क्या होगा, खास करके मेडिटेशन, अगर आपको कुछ नहीं आता, आपको मेडिटेशन करना नहीं भी आता है, कोई भी मेडिटेशन म्यूज़िक लगाइए या फिर सेवन चक्रास की मेडिटेशन लगाइए, आइज़ क्लोज कीजिए और बस बैठ जाइए आइज़ क्लोज करके, थोड़ी देर बस बैठना है। मैं नहीं कह रही आप ध्यान लगाओ, मैं नहीं कह रही आप कुछ भी एफर्ट्स डालो उसमें, ये देखने की कोशिश करो या वो देखने की कोशिश करो, जस्ट आप बैठ जाओ, ठीक है। डेली अगर आप इतना भी करोगे ना, दैट्स इट, आपको खुद को अपने अंदर चेंज, अपने अंदर शिफ्ट, अपने अंदर शांति, अपने अंदर बैलेंस फील होगा। आपको खुद को फील होगा कि यस, आपकी वाइब्स, आपकी एनर्जीज जो है चेंज हो रही हैं, ठीक है। तो इस चीज़ को करने की ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ पर ये चीज़ आपके लिए ना जिसे कहते हैं चैलेंज है, ब्लॉकेज है, ओके। और ओवरऑल अगर आपके लिए गाइडेंस की बात की जाए तो यहाँ पर क्वीन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है जो कि बता रहा है, अगेन मैं यहाँ पर वही बोल रही हूँ कि आप पहली बात तो ब्लेस्ड हो SAGITTARIUS, दूसरी बात आपको यहाँ पर बोला जा रहा है कि स्टेबल रहना है, ठीक है, ग्राउंडेड रहना है, शांत रहना है, अपने अंदर पीस को लेकर के आना है, अपने जितना हो सके ना ये वक्त नेचर से कनेक्ट हुए, ठीक है, नेचर वॉक करना आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, ठीक है, ग्रीनरी में वॉक करना, नेचर में वॉक करना, ठीक है। और अगर आपके घर, आप पेट लवर हो, आपके घर में पेट्स हैं तो पेट के साथ समय बिताइए। वो क्यों बोला जा रहा है, इसका रीज़न है कि आपके अंदर की नकारात्मकता जो है ना, पेट्स बड़ी जल्दी रिलीज कर देते हैं, वो खींच देते हैं, ठीक है, जैसे कि नेचर खींच लेती है क्योंकि वो मदर है, कहते हैं ना मदर गाया, मदर अर्थ है ना, तो वो मदर है। मदर के पास जा कर के हमें कैसा मिलता है, रिलीफ मिलता है ना। अगर हम टेंशन में होते हैं, स्ट्रेस में होते हैं, हम अपनी मम्मा के गोद में अगर सर रखते हैं, वो हमारे पास जरा सा भी हाथ, हल्का सा हाथ ही क्यों ना फेर दें, हमें कितना पीसफुल रिलैक्स्ड फील होता है। वही एनर्जीज मदर गाया की होती हैं, ठीक है। तो आपको यहाँ पर बोला जा रहा है कि नेचर की गोद में जाने के लिए, अगर आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस्ड फील कर रहे हो, नेगेटिव फील कर रहे हो, नेचर की गोद में जाइए, मदर, मदर अर्थ के पास जाइए, उनसे, उनके पास जाइए और फील कीजिए उस एनर्जीज को, ट्रीज़ को, जो ज़मीन, जो सोल होती है, मिट्टी होती है, उसको टच करना, ट्रीज़ को टच करना, प्लांट्स, फ्लावर्स को टच करना, थोड़ी देर नेचर में टाइम स्पेंड करना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। और पेट है तो पेट के साथ समय बिताइए, उनके साथ थोड़ा सा खेलिए, देखिए आपका स्ट्रेस किस तरीके से रिलीज होता है। ये भी आपकी वाइब्रेशंस को हाई करने में आपकी बहुत मदद करेंगे। ओके ओके लेट्स सी, देख लेते हैं आपके लिए नेक्स्ट फिफ्टीन डेज के लिए SAGITTARIUS के लिए एंजल्स क्या कहना चाहते हैं, एंजल्स आप क्या बोलना चाहते हैं SAGITTARIUS धनुराशि वालों को नेक्स्ट फिफ्टीन डेज के लिए। अबंडेंस, यस बिल्कुल, energies gaining momentum, win win outcome forecast. और क्या चाहिए आपकी तरफ, अबंडेंस आप अट्रैक्ट कर रहे हो, लेकिन वो सब आएगा कैसे, जब आप अपने अंदर बैलेंस लेकर के आओगे। आपकी तरफ आ रहा है वो डिवाइन आपको वो भेज रहे हैं, एंजल्स भी आपको यहाँ पर वही मैसेज दे रहे हैं, ठीक है। और इम्प्रूव हेल्थ की यहाँ पर मैसेज है, <coughs> तो यहाँ पर मुझे इम्प्रूविंग हेल्थ, ठीक है, कहने का मतलब देखिए पहली बात तो आपको यहाँ पर हेल्थ पर फोकस्ड होने की ज़रूरत है, ठीक है, उस पर फोकस क्रिएट करने की ज़रूरत है। अगर थोड़े बहुत हेल्थ इश्यूज हैं भी हैं तो वो भी इम्प्रूव हो जाएंगे, लेकिन अगर आप इस तरीके से केयरलेस होकर के चलोगे अपनी लाइफ में तो फिर चीज़ें ख़राब हो सकती हैं। आपको जो है थोड़ा सा आ, उसकी तरफ फोकस करने की ज़रूरत है, केयरलेस नहीं होना है हेल्थ को लेकर के, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर इम्प्रूविंग हेल्थ मतलब आपकी हेल्थ ख़राब भी हो सकती है, जो कि मैं बोल रही हूँ कि आप बहुत ज़्यादा केयरलेस हो रहे हो। ओके, लास्ट मैसेज देख लेते हैं आपके लिए। स्पिरिट आपको क्या कहना चाहते हैं नेक्स्ट फिफ्टीन डेज के लिए SAGITTARIUS धनु राशि वालों को स्पिरिट क्या मैसेज देना चाहते हैं।
Archangel Haniel, joy, blessings and intuition. Yes, आपकी तरफ खुशियां आ रही हैं, आपको यहाँ पर ये बोला जा रहा है। लेकिन एक, एक बात है, आपको यहाँ पर अगेन यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि आपको अपनी इंट्यूशन पर ट्रस्ट करना है, ठीक है। आपकी इंट्यूशन आपको बिल्कुल एक्यूरेट मैसेज दे रही है कि आप बिल्कुल सही दिशा में चल रहे हो और आने वाले समय में ये जिस भी टफ टाइम पीरियड से आप गुजर रहे हो ना, वहाँ पर वो कंप्लीशन आपको मिलेगी, वो अचीवमेंट आपको मिलेगी, वो रिवॉर्ड आपको मिलेगा। आप इस सिचुएशन से बाहर आओगे या किसी चीज़ की वेट कर रहे हो तो वो मिलेगी। मुझे ना एंग्जाइटी या फिर बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में आना, उस, उस एनर्जीज में आप लग रहे हो कि इसका आउटकम क्या होगा, इसका आउटकम क्या होगा, ठीक है, इसका रिजल्ट क्या आएगा, वो एक स्ट्रेस मुझे यहाँ पर आता हुआ यहाँ पर दिखाई दे रहा है। लेकिन इतने ब्यूटीफुल कार्ड्स आपके लिए यहाँ पे पॉजिटिव कार्ड्स आ रहे हैं, कंप्लीशन, रिवॉर्ड, सक्सेस के, अबंडेंस के कार्ड्स आ रहे हैं, जो कि आपको बता रहे हैं कि आप अच्छी चीज़ों को अट्रैक्ट कर रहे हो, आप सक्सेस को, अबंडेंस को, रिवॉर्ड्स को अट्रैक्ट कर रहे हो। तो उसके लिए आपका पॉजिटिव रहना, खुश रहना बहुत ज़रूरी है। ओके, तो प्लीज़ खुश रहिए, ब्लेसिंग्स अट्रैक्ट कर रहे हो, अपनी इंट्यूशन पर ट्रस्ट रखिए, बैलेंस लाइए अपने अंदर और आगे बढ़ती जाइए, ठीक है। ये वक्त आपको यही बोल रहा है, हर तरह से कार्ड्स आपके लिए यही आ रहे हैं। ओके, तो ये SAGITTARIUS♐धनुराशि, ये थी आपकी रीडिंग। होप आप इससे कनेक्ट कर पाए हो कर पाए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, डिवाइन को thank you बोलना बिल्कुल मत भूलिएगा और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात, अपनों के साथ इस रीडिंग को शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि अगर किसी के लिए इसमें मैसेजेस है, गाइडेंस है तो वो उन तक पहुंच पाए। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कीजिएगा my dear. और दोबारा से आपको बताना चाहती हूँ, टैरो कोर्स स्टार्ट हो, स्टार्ट हो रहा है फोर्टीन फरवरी से। अगर आप इंटरेस्टेड हैं, आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं। Thank you so much for watching my video. God bless you all. Bye bye.